Hello friends, अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to my channel home style cooking dot M. तो आज मैं आपके लिए creamy tasty white sauce pasta की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसको बच्चे और बड़े सभी बहुत पसंद करते हैं। और white sauce pasta बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाता है। तो आइए देखते हैं रेसिपी। इसके लिए सबसे पहले हमें एक पैन लेना है। यहाँ मैंने एक गिलास पानी लिया है और एक कटोरी पास्ता लिया है। और अब हम इसमें एक चम्मच ऑयल ऐड करेंगे, आधी छोटी चम्मच नमक ऐड करेंगे। अब इसे हल्का सा चलाकर बॉईल होने रख देंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमारा पास्ता उबल चुका है। इसे हम छुरी से चेक करेंगे, अगर ये इजीली कट जाता है तो हमारा पास्ता अच्छे से उबल चुका है। फ्लेम को बंद कर देंगे और स्ट्रेनर की मदद से इसे एक बाउल में निकाल लेंगे। अगर आप चाहें तो इस पर थोड़ा सा ऑयल और लगा सकते हैं ताकि हमारा पास्ता आपस में चिपके नहीं। अब हमें एक पैन लेना है, इसमें हम दो चम्मच देसी घी ऐड करेंगे। अगर आप चाहें तो बटर का यूज़ भी कर सकते हैं। अब हम इसमें दो चम्मच मैदा ऐड करेंगे। हमें मैदा को कंटिन्यू स्टिर करते हुए अच्छे से भून लेना है। इसी तरह से हमें मैदा को अच्छी तरह से भून लेना है। देखिए फ्रेंड्स, हमारी मैदा भूनकर तैयार हो गई है। अब हमें इसमें दूध ऐड करना है। दूध को हम धीरे धीरे चलाते हुए विस्कर से ऐड करेंगे ताकि इसमें लम्स ना पड़ें। देखिए फ्रेंड्स, मैं इसे किस तरह से विस्कर से चलाते हुए इसमें दूध ऐड कर रही हूँ। इसी तरह से चलाते हुए हमें इसमें तीन कप दूध ऐड करना है। देखिए हमारा white sauce बनकर रेडी हो गया है। फ्लेम को लो कर देंगे। अब हम इसमें रेड चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे, थोड़ा सा ऑरिगेनो ऐड करेंगे। अब हमें एक पैन लेना है, इसमें हमें तीन छोटे चम्मच ऑयल ऐड करना है और हमने जो वेजिटेबल्स कट करके रखे थे वो ऐड करने हैं। पहले हमें इसमें प्याज डालनी है, इसे थोड़ा सा फ्राई करना है चलाते हुए। अब हम इसमें शिमला मिर्च ऐड करेंगे। अगर आप चाहें तो इसमें और ज़्यादा वेजिटेबल्स ऐड कर सकते हैं, उससे इसका स्वाद और ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। लेकिन फ़िलहाल मेरे पास इस टाइम यही वेजिटेबल्स थी तो मैंने यही ऐड कर दी। अब हम इसे चलाते हुए अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। हमें इसे दो मिनट तक फ्राई करना है। अब हमें इसमें अपनी white sauce ऐड करनी है, जो हमने पहले ही बनाकर साइड में रख दी थी। तो चलिए ऐड कर देते हैं।
अब हमें इसे थोड़ा सा चलाना है, कंटिन्यू स्टर करना है ताकि हमारी सॉस पैन में न चिपक जाए। देखिए फ्रेंड्स, इसे थोड़ा सा और चलाना है। अब हम इसमें अपना pasta ऐड कर देंगे जो कि हमने बॉईल करके रखा हुआ था। देखिए फ्रेंड्स, हमारा pasta बिल्कुल नहीं चिपका क्योंकि इसमें बॉईल करते हुए हमने थोड़ा सा तेल डाल दिया था। इसी तरह से चलाते हुए इसे मिक्स कर लेना है। इसे हमें अच्छे से चलाना है ताकि हमारा सॉस और pasta आपस में अच्छी तरह से मिल जाए, मिक्स हो जाए। तो देखिए हमारा pasta और सॉस आपस में अच्छी तरह से मिल गए हैं, मिक्स हो गए हैं। अब हम इसमें अपना cheese ऐड करेंगे जो पहले ही हमने कस कर साइड में रख लिया था। इसमें मैंने मोज़रेला cheese ऐड किया है। अब यहाँ मैंने हाफ टी स्पून नमक ऐड किया है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। अब हम इसमें थोड़ी सी रेड चिली फ्लेक्स डालेंगे, थोड़ा सा ऑरिगेनो डालेंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। हमने फ्लेम को लो कर रखा है ताकि हमारा pasta नीचे से चिपके नहीं, क्योंकि हमने इसमें cheese डाला है और cheese बहुत ही जल्दी पैन में चिपकने लगता है। अब हम इसमें थोड़ी सी मेयोनी ऐड करेंगे क्योंकि फ्रेंड्स मुझे पास्ते में मेयोनी बहुत पसंद है और ये सभी को पसंद होती है, ख़ासकर बच्चों को मेयोनी बहुत ज़्यादा पसंद होती है। तो इसलिए मैंने इसमें मेयोनी ऐड की है ताकि इसका टेस्ट और ज़्यादा बढ़ जाए और ज़्यादा अच्छा हो जाए। अब हम इसे लो फ्लेम पर दस मिनट के लिए कुक होने रख देंगे ताकि हमारा pasta अच्छे से पक जाए। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा pasta बनकर रेडी हो गया है। तो आप मुझे कमेंट में बताइए कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी है, पसंद आई है, तो मेरी वीडियो को लाइक शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। अस्सलाम वालेकुम।